तो आज कर जो हमारा चॉपिक है वह बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग टॉपिक है और बहुत ही इंडिवान टॉपिक है और मुझे इस वीडियो के लिए काफी रिक्वेस्ट आती थी लेकिन मैंने आज तक आपको अपनी चिकन कारी कुर्थी का कलेक्शन नहीं दिखाय करने वाली हूँ चिकन कारी कुर्थी का मेरा अपना कलेक्शन जो कि एक एपिसोड में पूरा नहीं हो सकता है व्योंकि उसमें बहुत सारी कुर्थी की कलेक्शन जो आजकल चल रही है आजकल चिकन कारी कुर्थी सिर्फ एक कलर की या एक पैटन की नहीं मिलती है बहुत सा सारे option है चिकन कारी कुर्ती में भी बहुत सारे sequence work में मिलता है, different color, multi color, colorful, same cloth, same dark color thread के उपर, बहुत सारी चीज़े मिलती है, तो definitely मैं आपको हर episode में थोड़ा थोड़ा different different type की कुर्ती दिखाने की कोशिश करूँगी, तो आज जैसे कि हमारा first episode है चिकन कारी कुर्ती के बारे में, तो मैं आपको थोड़ी सी basic knowledge देना चाहूंगे, तो आप उसकी value जादा करने लगते हो, और आपको पता होता है कि आपने उस चीज़ को कहां से derive किया है, कहां से origin हुआ है, और कहां से आपने उसको grab किया, और आपको पहन कर भी बहुत ज़दा मज़ाद है, तो let's start for the first time, chicken कुर्ती is on my episode, और मैं धीरे धीरे आपको सब कुछ बताती रहूंगी इसके बारे में भी, yes, तो हम start करते हैं, सबसे पहले, सबसे पहले white chicken कारी कुर्ती के बारे में, जो की plain होती है, एकदम से, और जो chicken कारी कुर्ती का जो काम होता है, वो होता है, इसका white मलमल के कुर्ते पे, white सूती धागे से ये काम किया जाता था, I think इसका जो origin है, जितना हमें पता है, इसका जो origin है, वो हुआ था, I think 200 या 300 साल पहले, और ये कहा जाता है, कि ये हमारी जो बहुती फेवरेट ताज महल की रानी, नूर जहां के टाइम पे इंडिया आया था, और ये सेंट्रल एशिया से ये कढ़ाई लाई गई थी, जो अपने साथ नूर जहां जी है, जो अपने साथ एक मलमल के अपड़े पे एक अमरोइटरी लेकर आया थी, जो कि बहुती सुन्दर और बहुती खुबसूरत थी देखने के लिए, और बहुती फ्रेजाईल, बहुती नाजुक सी थी, तो वो इंडिया लेकर आये थी, और उन्होंने जो अपने किंग को ये दिखाया, और उन्होंने बहुत सारे वर्क्शॉप, अब और और इंडिया खोल दिये और उसके बात यह ज़्यादा कर लखनव में आसपास के शेहरों में यह गाव में यह चिकनकारी अमरोइटरी की तैबलिश हुई और यहाँ से एक हैबिट के तोर पर एक होबी के तोर पे यह की जा दी दिलेकिन उसके बाद यह ज़्यादा पसंद की जानने लगी कि उसका जो origin अभी तक चल रहा है किा और योगते मैं और या या लहंगे पटे में रहे इस तरीक़े से रहा कुर्टी या चिकन कारी व्रक हम देख सकते हैं okay anyways तो हम अपने second कुर्टी की तरफ जाते हैं इस वर्स जो कुर्ति सबसे पहले ऐसी ही आती है जो वाइट कुर्ते पे होते हैं और इक यह वाइट करने सूती थागे से इसका जो है वह एम्ब्रोइडरी की जाती है आप जो जैसे कि मैं आपको इसकी स्टोरी धीरे धीरे बता दे रहूँगी आपको तो पता है कि मुझे आपको थोड़ा से नौलेज़ देने में और खुद भी नौलेज गाने में बड़ा मज़ अब्रोइट्री है जो बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत आप देख सकते हो इसमें जो है यहाँ बाद डोरी दिए है आपके यह ज्यादा पटले मोटे जैसे भी आपके वेट की हिसाब से यह आपके पॉडी टाइप की हिसाब से आप इसको बू कर सकते हो हैं प्लस आप यह जिजिते हैं लोगेट कुछी ज़ो ह bread की आपके और कहत्रा पीख और यह उटने हम्यों जिसना और बूद और जाथ और धर कमार्व था से में कृता है